सब्सक्राइब कीजिए वैदिक ज्योतिष चैनल को और साथ ही बेल आइकन भी दबा दें ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय संतोषी माँ। दोस्तों, स्वागत है आपका वैदिक ज्योतिष में। जानते हैं आज क्या कहती है आपकी राशियाँ, कैसा रहेगा आपका दिन। शुरुआत करते हैं आज के सुविचार से।
जब इरादा बना ही लिया है ऊंची उड़ान भरने का, तो देखना फिजूल है कद इस आसमान का। आत्मविश्वास जिंदगी की सबसे खूबसूरत सुबह होती है, जो आपके पूरे दिन को खूबसूरत बनाए रखती है। जो समय बचाते हैं वो धन बचाते हैं और बचाया हुआ धन कमाए हुए धन के बराबर होता है। सोच अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि नजर का इलाज तो मुमकिन है पर नजरिए का नहीं। आज का पंचांग आठ मई दो हज़ार चौबीस दिन बुधवार, बैसाख मास के कृष्ण पक्ष के अमावस्या तिथि सुबह आठ बजकर इक्यावन मिनट तक रहेगी। इसके उपरांत प्रतिपदा तिथि प्रारंभ हो जाएगी। भरणी नामक नक्षत्र दोपहर एक बजकर तैंतीस मिनट तक रहेगी। इसके उपरांत कृतिका नामक नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगी। आज का राहु काल अर्थात दिन का सबसे अशुभ समय दोपहर बारह बजकर तेईस मिनट से दो बजे तक रहेगा। आज का कोई अभिजीत मुहूर्त नहीं है। आज चंद्रमा मेष राशि पर शाम सात बजकर छह मिनट तक रहेगी। इसके उपरांत वृषभ राशि पर संचार करेगी और आज सूर्य मेष राशि पर ही रहेंगे। कुंभ राशि आठ मई दो हज़ार चौबीस दिन बुधवार। आज भाग्य आपके साथ है। आप अभी शांत है और खुले दिमाग से जीवन को खोजने के लिए तैयार हैं। आज का दिन बेहतरीन तरीके से शुरू होगा। पारिवारिक रिश्तों को मजबूत करने का उचित समय है, क्योंकि यही आपको सुरक्षा और भावपूर्ण समझ प्रदान करते हैं। अपनों के लिए कुछ खास करना चाहेंगे। जो लोग सपने देखते हैं और उन्हें पूरा करने की कीमत चुकाने को तैयार रहते हैं, वो ही सफल होते हैं। आप इस समय आध्यात्मिक स्वभाव के हैं। अपने विश्वासों को मजबूत करें और कुछ नया सीखने के मौके का उपयोग करें। माता पिता या उनके जैसा कोई आपको ज्ञान दे सकता है। भाग्य आपके साथ है। आज के दिन ग्रहों की स्थिति के कारण उलझन में डालने वाला रह सकता है। आप किसी परेशान करने वाली समस्या के बारे में लगातार सोचते रहेंगे, लेकिन केवल सोचते रहने से कुछ समाधान हाथ नहीं लगेगा। आप जैसा सोच रहे थे आज आपको उससे विपरीत सूचनाएं मिलेगी, जिसके कारण आपको अपने पहले से सोचे हुए में बदलाव करना पड़ेगा। आत्ममनन तथा आत्मनिरीक्षण करने का भी समय है। अपनी कुशलता व समझदारी द्वारा किसी कार्य के उत्तम परिणाम हासिल करने में सक्षम रहेंगे। ग्रह स्थिति आपकी किसी भी परिस्थिति में हल निकालने की शक्ति आपको प्रदान कर रही है। आप में आज चुस्ती फुर्ती देखी जा सकती है। आपका स्वास्थ्य आज पूरी तरह से आपका साथ देगा।
अगर आप आय में वृद्धि के स्रोत खोज रहे हैं तो सुरक्षित आर्थिक परियोजनाओं में निवेश जरूर करें। रिश्तेदारों के साथ अपने संबंधों को फिर तरोताजा करने का दिन है। आपको अपनी कल्पनाओं पर अधिक गौर करने की जरूरत नहीं आपको अपनी कल्पनाओं पर अधिक गौर करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि संभव है कि वे आज सच हो जाए। आप कामयाबी जरूर हासिल करेंगे, बस एक एक करके महत्वपूर्ण कदम उठाने की जरूरत है। आप में से कुछ लोगों को लंबा असर करना सफर करना पड़ सकता है, जो काफी भाग दौड़ भरा होगा, लेकिन साथ ही बहुत फायदेमंद भी साबित होगा। यह आपके पूरे वैवाहिक जीवन के सबसे ज्यादा स्नेहपूर्ण दिनों में से एक हो सकता है। पुरानी बातों के चिंतन में खो जाने से व्यक्ति अपने वर्तमान को समय समय पर ध्यान नहीं दे पाता है। इससे वे आने वाले समय में बाधाओं का सामना कर सकता है। नकारात्मक भावनाओं को दूर करके और सकारात्मक दिशा में सोचकर व्यक्ति अपने लक्ष्यों की ओर अग्रसर होता है। यह उन्हें अधिक सफलता की यह उन्हें अधिक सफलता की ओर ले जाता है। अपने विचारों को नियंत्रित करना और सकारात्मकता को बढ़ावा देना व्यक्ति के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। इससे वह अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए सही मार्ग पर चलता है। आपको जिस अवसर की अपेक्षा थी वह किसी और व्यक्ति को मिलने से थोड़ा उदासीन महसूस होगा। पार्टनर के द्वारा दूरियां होने की वजह से अकेलापन हो सकता है। विचारों का असर आपकी सेहत पर होगा। खुद को तनाव से दूर रखने की आप आज कोशिश जरूर करें। आपका दिन अधिकांश समय पर होने वाले कार्यों के साथ शुरू हो सकता है। दोपहर में चिंताएं बढ़ सकती है, लेकिन विचारों से दूर रहना आपके लिए बेहतर होगा। आपको ध्यान देने की आवश्यकता है कि आप अपने खर्चों को नियंत्रित रखें और अपनी आय को समय पर व्यवस्थित करें। शाम को पुराने मित्रों से मुलाकात हो सकती है जो आपको प्रसन्न कर सकती है। समय की बर्बादी से बचने के लिए आपको अपने कार्यों को व्यवस्थित रूप से संबंधित करना होगा और अपनी प्राथमिकताओं पर ध्यान केंद्रित करना होगा। कार्य में सुधार होने के संकेत हैं और आपकी आय में वृद्धि का भी संकेत है। इसके अलावा वाहन सुख का अनुभव भी आप कर सकती हैं। बात करते हैं लव लाइफ की। बच्चों का ध्यान पढ़ाई से ऊब सकता है। व्यर्थ की गतिविधियों से दूर रहें। पड़ोसी अथवा मित्र के साथ छोटी सी बात को लेकर विवाद बढ़ सकता है। अपनी छवि को धूमिल न होने दे। फाइनेंस से संबंधित कुछ न कुछ दिक्कतें रहेगी। बात करते हैं लव लाइफ की। आपका साथी आपको आराम प्रदान करेगा। अपने साथी से प्यार का इजहार करने के लिए उसे किस आलिंगन, फूल, चॉकलेट या किसी खास उपहार के साथ साथ अपना समय भी दें। आज के दिन आपके जीवन में नई ताजगी लेकर आया है। अपने प्यार के संबंध में नई जान भरने के लिए परफेक्ट दिन है।
सिंगल लोगों को अभी कुछ इंतजार करने की जरूरत है। आपके इंतजार का फल आपको बहुत जल्दी मिलेगा। बड़ों और बच्चों के साथ कुछ देर तक बैठकर आप अपने दिन को यादगार बना सकती हैं। आपको बहुत दिनों से जिसका इंतजार था वो आपके करीब है। आप बहुत दिनों से जो कल्पनाएं कर रहे थे आज वे सच साबित हो सकती है। आप इस संबंध में गंभीरता से आगे बढ़ेंगे और यह सामान्य से कहीं अधिक आगे जाएगा। आपको इस संबंध को बनाए रखने के लिए जिंदगी को बेहतर बनाने के अन्य अवसरों को छोड़ना पड़ सकता है। बात करते हैं करियर की। आपने हाल फिलहाल इसीलिए धन खोया क्योंकि आपने अविवेकपूर्ण तरीके से जल्दी पैसे देने वाली योजनाओं में निवेश किया या पैसे लगाया। इस तरह के और परियोजनाएं आपके सामने आएगी, लेकिन आपको अपने दिमाग का इस्तेमाल करना है, अन्यथा आप वित्तीय परेशानी में भी फंस सकती हैं। आपको अपने निवेश के निर्णय चरणबद्ध तरीके से लेने हैं और विशेषज्ञों की राय के अनुसार आगे बढ़ना है। पर आपकी आदत है कि सिर्फ खाली प्रस्तुतिकरण एवं चमकती हुई चीज की तरफ आप भाग पड़ते हैं, जो कि आपको छोड़नी है। व्यवसाय में प्रतिस्पर्धा की स्थिति भी बनी रहेगी। आपको कुछ अधिक मेहनत करनी पड़ सकती है। अपनी योजनाओं व कार्य प्रणाली को सीक्रेट रखना जरूरी है, अन्यथा आपकी सूचना लीक हो सकती है। कंप्यूटर और मीडिया से जुड़े व्यवसाय में नए अवसर भी प्राप्त हो सकते हैं। आज कोई भी आप निर्णय ले रहे हैं तो अपने माता पिता की सलाह के अनुसार ही लें। उच्च शिक्षा के लिए विदेश यात्रा की भी संभावना है। करियर में परिवर्तन करना चाहते हैं तो अभी कुछ देर इंतजार जरूर करें। आज कानूनी मामले भी आपको परेशान कर सकते हैं। अपने पेशे से संबंधित मामले पर अधिक ध्यान देने की आवश्यकता है। आज आप कुछ बड़े निर्णय लेंगे, हालांकि कुछ समस्याओं का सामना भी आपको करना पड़ सकता है। अपनी नीतियों में सुधार करें और तकनीकों व योजनाओं के बारे में सावधान रहें। अधिक जानकारी और ज्ञान के लिए ऑनलाइन भी आपको मदद मिल सकती है। बात करते हैं सेहत की। दोस्तों को आपको तय रूटीन पर बने रहने और अपने लक्ष्यों को पूरा करने में मदद करनी चाहिए और वो भी आपकी मदद करेंगे। आप एक साथ जिम शुरू कर सकते हैं या दौड़ने जा सकते हैं, लेकिन अगर आप आज से शुरुआत करेंगे तो आपको बहुत लाभ भी होगा। आपने अब तक कई बार बहुत गंभीरता से कोई स्वास्थ्य संबंधित फैसले नहीं लिए हैं, तो अब आप ले सकते हैं। आज का उपाय, आज आप गणेश भगवान जी को मोदक का भोग लगाएं, शुभ रहेगा।
दोस्तों, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ते रहें। आपका दिन शुभ हो।